जी हलो दोस्तों मेरा नाम है अरुन उम्मीर है आप लोग ठीक होंगे दोस्तों भाउजन समाज पार्टी ने बद्धे प्रदेश की बिंड लोकसवा सीट से अपना प्रत्यासी गोसित कर दिया है बिंड लोकसवा सीट से देवासिस जरारिया को टिकेट दिया है आज बुद्धवार की सुप सुवे कॉंग्रेस पार्टी से इस्तिफ़ा देने वाले नेता देवासिस जरारिया ने कॉंग्रेस से इस्तिफ़ा देने के बाद कुछ गंटे बादी बिंड लोकसवा सीट से प जरारिया को साल 2019 में कॉंग्रेस पार्टी ने लोकसभा का टिकेट देकर बिंडे से चुनाव लड़वाया था लेकिन वो बीजेपी प्रत्यासी संद्या राय से चुनाव हार गए थे फिर भी वो लगातर पांच साल तक पार्टी के लिए मैदान में काम करते रहे लेकिन एन इस बड़वार पर कॉंग्रेस ने उनका टिकेट काट कर फुल सिंग बरिया को विंडे से प्रत्यासी बना दिया है इसी बाद से नाराज देवासिस ने आज बुद्द़वार को कॉंग्रेस पार्टी की सद्चता से हिस्तफ़ा दे दिया है इस्तिफ़ा देने के कुछ गंटे बादी उन्होंने बीएस्पी अध्यच मायवती से मुलाकात भी की और मायवती से आसरबाद भी ले लिया और BSP अध्यच मायवती से मुलाकात के कुछ धीर बादी BSP ने देवासिस को भिंड लोकसवा सीट से प्रत्यासी बना दिया इसका लेटल भी BSP प्रिदेश अध्यच की तरफ से जारी कर दिया गया है देवासिस को जब प्रत्यासी बनाया गया तो उन्होंने BSP अध्यच मायवती और पार्टी के सभी लोगों को धन्यवाद दिया और उन्होंने कहा BSP पार्टी की तागत का एहसास करवाया जाएगा अब बिंड लोगसवा से BSP ने देवासिस को उतारा है इससे यहां मुकाबला काफी ज़्यादा कड़ा हो गया है क्योंकि BJP की संध्या राय को चुनोती देने के लिए अब तक चुनावी मैदान में कॉंग्रेस प्रत्यासी फूल सिंग बरिया थे लेकिन अब कॉंग्रेस पार्टी को छोड़कर BSP में सामिल हुए देवासिस भी BJP और कॉंग्रेस दोनों को ही टकर देनी मैदान में आ गए हैं लेकिन देवासिस BJP से ज़्यादा कॉंग्रेस को डेमेज करेंगे तोकि उनके जाहतर समर्ज तक कॉंग्रेस पार्टी से ही आते हैं अब देखने वाली बात ही है उनी की BSP पार्टी को हिंड लोक्सवा सीर्ष से कितना खाड़ा हो सकता है और कॉंग्रेस को कितना नुक्सान हो सकता है BSP प्रत्यासी देवासिस द्वारा थेंक्यू